हाय गाइस, सबका स्वागत है The Nutri Girl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करने वाली हूँ Unboxing हमारे सैमसंग के S22 Plus की, जिसके अगर मैं सबसे पहले प्राइस की बात करूं तो ये डिवाइस हमारा आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट आपको एटी फाइव थाउजेंड रुपीज के प्राइस में मिल जाएगा और आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट आपको एटी नाइन थाउजेंड रुपीज के प्राइस में मिल जाएगा। और साथ ही डिवाइस के अंदर आते हैं हमारे पास तीन कलर। सबसे पहले एक ब्लैक कलर आता है, उसके बाद एक व्हाइट कलर आता है। व्हाइट कलर बिल्कुल सेम है जैसे मैंने अनबॉक्स किया था अभी एस ट्वेंटी टू, वैसा ही सेम व्हाइट कलर आपको मिलेगा। इसके अलावा एक थर्ड कलर आपको मिलता है जो कि है हमारा ग्रीन कलर। फटाफट इसको करते हैं अनबॉक्स और आपको बताती हूँ फोन कैसा है, ग्रीन कलर कैसा है वो भी देख लेते हैं। ये हमने खोला और सबसे पहले है हमारा डिवाइस, जिसके अंदर ये जो ग्रीन कलर है एक्चुअल में बहुत ही ज्यादा सोबर सा सिंपल सा यहाँ पे हमें लग रहा है देखने में। फटाफट से मैं इसको करती हूँ स्विच ऑन और आपको बताती हूँ कि डिवाइस के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है, कैसा कैसा मिलता है। जब तक डिवाइस हमारा सेटअप हो रहा है मैं आपको दिखा देती हूँ कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। सबसे पहले आप देख ही सकते हैं कि स्लिम बॉक्स है क्योंकि चार्जर आपको नहीं मिलता। और दुख की बात यह है कि अब तो बजट सेगमेंट से भी सैमसंग ने चार्जर हटा दिया है। मतलब मुझे देख के एकदम शॉकिंग सा लगा। अभी सैमसंग का एफ ट्वेंटी थ्री मैंने मंगवाया था, उसकी भी Unboxing आपको जल्दी मिल जाएगी, उसमें भी चार्जर नहीं है, वो भी स्लिम बॉक्स आया है। तो चलो आगे देखते हैं क्या-क्या मिलता है। सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं हमारी आती है इजेक्शन पिन, उसके साथ आते हैं हमारे कुछ डॉक्यूमेंट्स, साथ ही आते हैं हमारी cable type C to type C वाली। बस इतना ही है बॉक्स में और आपको कुछ नहीं मिलता। तो ये रहा हमारा डिवाइस, जिसमें सबसे पहले अगर हम बात करें डिजाइन के बारे में तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर हमें मिलती है प्रीमियम ग्लास बॉडी और उसके साथ आपको मिलती है मेटल की फ्रेमिंग। एल्यूमिनियम फ्रेमिंग और ग्लास बॉडी के साथ डिवाइस हाथ में होल्ड करने में आपको बहुत ही प्रीमियम लगेगा, सॉलिड लगेगा। मतलब एक तो बॉक्सी डिजाइन में आपको मिलता है, कंप्लीटली बॉक्सी नहीं है, हल्के से जो कॉर्नर्स हैं हमारे वो कर्व्ड हैं, तो ऐसे आपका डिवाइस खड़ा नहीं होगा जैसे हमारे एप्पल के डिवाइसेस हो जाते हैं, लेकिन बॉक्सी लुक आप इसको कह सकते हैं क्योंकि बैक हमारी बिल्कुल फ्लैट है। मेरे पास यहाँ पे ग्रीन कलर में आता है डिवाइस और ग्रीन कलर में आपको बताऊं तो बहुत ही ज्यादा सिंपल सा सोबर सा लग रहा है हमारा फोन। मतलब जो लास्ट ईयर मैंने दिखाया एस ट्वेंटी वन प्लस, ये हमारा काफी अट्रैक्टिव लुक देता था। मतलब इसको अपने हाथ में होल्ड कराओ तो दूर से दिखता था कि बड़ा आई कैची सा लगता था फोन। यहाँ पे इस लुक जो है हमारी बिल्कुल सिंपल सी हो गई है। मतलब अगर मैं यूथ की बात करूं तो यूथ के हिसाब से जैसे मैं अपने फ्रेंड्स को भी ये फोन दिखाया, उनको किसी को ये इतना मतलब मजेदार वाला नहीं लगा, कोई अट्रैक्टिवनेस नहीं लगी। मेरे हिसाब से जो ये यहाँ पे हमारा कैमरा मॉड्यूल है, इसको अगर थोड़ा सा मेटल या क्रोम का शेड दे देते तो थोड़ा सा अलग इफेक्ट लगता, जैसे हमारे व्हाइट कलर में हमें मिल रहा है।
मेरे हिसाब से अगर आपने इस फोन को खरीदना हो तो व्हाइट कलर के लिए जाना, उसमें तो क्लास अपार्ट लग रहा है। मतलब आप देख सकते हो व्हाइट कलर में आपको बैक में मैट फिनिश में मिल रहा है, लेकिन जो हमारा कैमरा मॉड्यूल है उसके अंदर आपको यहाँ पे सिल्वर इफेक्ट देखने को मिल रहा है, तो उसमें थोड़ा सा स्टाइलिश लगेगा, अट्रैक्टिव लगेगा। अभी इतना नहीं लग रहा है क्या चीज़। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं प्रोटेक्शन की बात करूं तो आपको यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस की प्रोटेक्शन मिल जाती है फ्रंट एंड बैक दोनों साइड में। साथ ही आपको डिवाइस के अंदर I P sixty rating मिल जाती है जो कि, कि हमारी डेढ़ मीटर तक टेस्टेड है। तो आपको डिवाइस में अगर पूल साइड भी यूज करते हैं या बारिश में निकाल के फोन को यूज करते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसके साथ आगे बात कर लेते हैं हम डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में कि परफॉर्मेंस कैसी है, हीटिंग है या नहीं है, थ्रॉटलिंग है या नहीं है, जो बड़ा सवाल है। अब क्या है कि इस डिवाइस के अंदर ये जो हमारा सैमसंग S22 है, जब मैंने इसकी Unboxing करी थी तो उसके अंदर थ्रॉटलिंग भी देखी थी और हीटिंग भी देखी थी। दोनों डिवाइसेस के अंदर सेम Processor है हमारे SNAPDRAGON 8 Gen 1। अब क्या है कि उसमें तो ये सबको लगा कि यार छोटा साइज है इसी वजह से उसमें थ्रॉटलिंग हो रही है, शायद ये जो प्लस वाला हमारा थोड़ा बड़ा डिवाइस है इसमें हमें हीटिंग या थ्रॉटलिंग नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें भी आपको हीटिंग थ्रॉटलिंग देखने को मिल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट जो मैंने डिवाइस का रन किया उसके अंदर हमारा 81% स्कोर आया, मतलब आपको यहाँ पे थोड़ी थ्रॉटलिंग देखने को मिल रही है। उसके अलावा जब थ्रॉटलिंग टेस्ट ही मैं रन कर रही थी, यहाँ पे डिवाइस के अंदर 47.56 डिग्रीज तक पहुंच गया था। मतलब अभी देखा जाए मैंने स्टूडियो में यहाँ पे शूट लिया है, स्टूडियो में इतनी गर्मी नहीं होती, लेकिन इस डिवाइस के अंदर देखा जाए तो आपको हीटिंग काफी देखने को मिल रही है। मैंने डिवाइस के अंदर जैसे कैमरा यूज किया, सेटअप करने के बाद थोड़ा मैं बाहर गई और थोड़ी देर ही कैमरा यूज किया था, उसी में मतलब ये हो गया था कि हाथ में होल्ड करना मुश्किल हो रहा था डिवाइस को। एंटूटू स्कोर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमारा स्कोर आया है 8,63,000, लगभग 10 डिग्री के आसपास डिवाइस हमारा ये हीट कर गया था। साथ ही अगर मैं स्टोरेज टेस्ट की बात करूं, यहाँ पे डिवाइस के अंदर वैसे आपको UFS 3.1 की स्टोरेज मिल जाती है, LPDDR5 की RAM मिल जाती है, लेकिन जो मैंने टेस्ट रन करा उसमें मैंने देखा कि एक्चुअल में स्कोर जो है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। मतलब S22 Ultra में भी सेम स्टोरेज है, सेम Processor है, लेकिन उसका स्कोर काफ़ी अच्छा है। इसका स्कोर आप देख सकते हो कि 1490 के पास इसकी हमारी रीड स्पीड आई है और 815 के आसपास हमारी इसकी राइट स्पीड आई है। मतलब एक्चुअल में अगर हम देखें तो स्कोर कम आया जितना आना चाहिए था, मतलब उसके उसके कंपैरिजन में बात कर रही हूँ। तो सेम Specs तो आपको मिल जाते हैं, लेकिन सब कुछ सेम नहीं होता, काफ़ी चीज़ों में फ़र्क आपको देखने को मिल जाता है। अब क्या होता है, मुझे कई लोग कमेंट करते हैं कि आप फ़ोन खरीद के क्यों Unboxing करते हो, तो मैं आपको बता दूं यही रीज़न होता है। अगर फ़ोन मैं खुद खरीद रही हूँ तो मैं आपको यहाँ पे डिवाइस के अंदर हीटिंग आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है, थ्रॉटलिंग आ रही है, तो मैं ये चीज़ें आपको यहाँ पे बता रही हूँ। मैंने खुद परचेज किया फ़ोन। अगर कंपनी की तरफ से ब्रांड भेजता है किसी फ़ोन को तो वो पहले उस वीडियो को अप्रूव करके वो सारी चीज़ों को रिमूव करा देते हैं, तो आप तक तो इन्फॉर्मेशन कभी नहीं पहुंच पाएगी कि एक्चुअल में जो आप फ़ोन खरीदने जा रहे हो वो कैसा है। बट यहाँ पे मैं आपको सारे फोन्स खुद खरीद के बताती हूँ कि एक्चुअल में आप जो खरीदने वाले हो फोन वो कैसा है, उसमें आपके पैसे की वैल्यू है या नहीं है। तो इसी बात पे चैनल को करें सब्सक्राइब और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर करें प्रेस, आपको शायद नोटिफिकेशन आने लग जाए। ना आए तो मेरे चैनल पे जाके वीडियोस देख लेना, सारे फोन के वीडियोस मैं आपको दे रही हूँ। इसके साथ इस डिवाइस के अंदर गेमिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप हाईएस्ट सेटिंग्स पे अपनी बड़ी-बड़ी जो गेम्स होती हैं वो खेल सकते हैं, जैसे पबजी न्यू स्टेट होगी, बीजीएमआई होगी, उसके साथ हमारी कॉल ऑफ ड्यूटी होगी। इन सब के अंदर आपको कोई भी सेटिंग्स को बढ़ाने में दिक्कत नहीं है, आप गेम खेल सकते हैं। लेकिन जैसे कि हीट कर रहा है डिवाइस, थोड़ा थ्रॉटल भी कर रहा है, रिव्यू में मैं आपको एग्जैक्टली बताऊंगी कि क्या परफॉर्मेंस हमारी निकल के आती है। वैसे डिवाइस के अंदर बैटरी कंजप्शन भी हमारा काफ़ी ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे बैटरी की अगर मैं बात करूँ, जो हमारा ये SNAPDRAGON 8 Gen 1 है, इसके अंदर बैटरी कंजप्शन बढ़ा ही हुआ है। और पहले से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सैमसंग ने बैटरी कम कर दी है, मतलब बढ़ानी चाहिए थी, कम कर दी है। पहले 4800 mAh की बैटरी मिलती थी, अब 4500 mAh की बैटरी मिलती है। और मैं बताऊं, जितना भी मैंने अभी तक डिवाइस को यूज़ किया है, सीरियसली मेरे को डाउट लग रहा है कि ये डिवाइस एक दिन निकाल पाएगा या नहीं। इसके साथ आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे चार्जर नहीं मिलता, लेकिन चार्जिंग का सपोर्ट आपको 45 वॉट के चार्जर से मिल जाता है। तो अगर आप इसको खरीदना चाहें तो 3000 रुपए के प्राइस में वो आपको मिल जाता है। इसके साथ डिवाइस के अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है और साथ ही आपको रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है। कुछ फीचर्स हैं बढ़िया फ्लैगशिप वाले, लेकिन उनको कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है क्योंकि काफ़ी कम वायरलेस चार्जिंग मिलती है आपको यहाँ पे सिर्फ 15 वॉट की। इसके साथ आगे अगर मैं बात करूँ डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में, तो डिस्प्ले आपको काफ़ी बढ़िया लगेगा, काफ़ी ब्राइट लगेगा डिस्प्ले। यहाँ पे है हमारे पास 6.6 इंच का dynamic AMOLED display full HD plus resolution के साथ 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट में। आप देख सकते हैं डिस्प्ले आपको बहुत ही ब्राइट कलरफुल लगेगा। अगर आप मूवीज वीडियोस देखते हैं तो उसमें भी आप अच्छे से इंजॉय करेंगे, अच्छे पंची कलर्स आते हैं, वाइब्रेंट स्क्रीन लगती है, ब्राइटनेस अच्छी लगती है, सनलाइट में भी यूज करने में कोई इशू नहीं है। साथ ही आपको डिवाइस के अंदर जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है उसमें आपको काफी स्मूथ लगेगा डिस्प्ले। मतलब आप इसके अंदर स्क्रॉलिंग करिए तेज तेज या फिर इसके अंदर गेमिंग करिए, कार रेसिंग वाली गेम्स को आप अच्छे से इंजॉय करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे एसफॉल्ट 9 को कर रही हूँ। इसके साथ डिवाइस के अंदर अगर मैं बात करूँ कैमरास के बारे में, तो यहाँ पे हमें मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, उसके साथ 10 मेगापिक्सल का है हमारा टेलीफोटो लेंस और उसके साथ है हमारा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, साथ ही 10 मेगापिक्सल का हमें मिलता है सेल्फी कैमरा। यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखाती हूँ सैंपल्स हमारे बैक कैमरा के। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिक्स के अंदर आपको डिटेलिंग अच्छी देखने को मिल रही है। यहाँ पे जो कलर्स हमारे वो थोड़े से पंची लगेंगे, मतलब थोड़ा सा ओवर सेचुरेट कर रहा है ये हमारे कलर्स को, लेकिन अपीलिंग पिक्स लग रही हैं। डायनामिक रेंज हमें अच्छी देखने को मिल जाती है, एक्सपोजर को अच्छे से कंट्रोल कर रहा है। और जो हमारा टेलीफोटो लेंस है उसमें थ्री एक्स तक अगर आप जूम करते हैं तो उसमें आप देख सकते हैं आपको पिक्स काफी ठीक मिल जाती है, अच्छी डिटेलिंग के साथ, अच्छे एक्सपोजर के साथ। हालांकि उससे ज्यादा अगर आप जूम करते हैं तो उसमें तो आपकी पूरी डिटेलिंग चली जाती है, तो उसको कोई फायदा नहीं है। अल्ट्रा वाइड जो मिलता है 12 मेगापिक्सल का, उसके अंदर आपको हल्का सा कलर शिफ्ट देखने को मिल रहा है। उसके अलावा वैसे उसमें डायनेमिक रेंज हमें अच्छी मिल रही है और उसके अंदर भी आपको कलर्स पंची मिल जाएंगे। बुके मोड के अंदर यहाँ पे आपको एज डिटेक्शन अच्छा मिल रहा है, बैकग्राउंड डिटेलिंग को भी कैप्चर कर रहा है। लेकिन अगर आपके पीछे तेज सनलाइट हो, सन हो, तो ये आपके स्किन टोन को मेंटेन नहीं कर पा रहा, थोड़ा सा डार्क कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेल्फी कैमरा जो 10 मेगापिक्सल मिलता है उससे आपको एच डिटेक्शन आप देख सकते हैं अच्छा मिलता है, आपको वाइड एंगल सेल्फी लेने की ऑप्शन मिल जाती है और अब डिफरेंट डिफरेंट मोड्स भी मिल जाते हैं, फिल्टर्स मिल जाते हैं, जिससे कि आप अपनी काफी अच्छी सेल्फीज ले सकते हैं। वीडियोग्राफी की बात करूँ तो बैक में आपको OIS का सपोर्ट मिलता है, जिसमें आपको स्टेबलाइजेशन अच्छा मिलता है। उसमें भी कलर्स हमारे एकदम ओवर सेचुरेटेड हैं, साथ ही आपको डायनामिक रेंज अच्छी मिलती है, डिटेलिंग अच्छी मिलती है। सेल्फी कैमरे का वीडियो भी आप देख सकते हैं कि काफी स्टेबल है और इसके अंदर अच्छी चीज़ ये है कि स्किन टोन को मेंटेन कर पा रहा है और बैकग्राउंड में आपके बैकग्राउंड को भी अच्छे से डिटेलिंग कैप्चर कर पा रहा है, तो आपकी वीडियो भी अच्छी आएगी। इसके साथ आपको डिवाइस के जो वेट की मैं बात करूँ तो 196 अप्रॉक्सीमेटली इसका हमारा वेट आया है। तो आपको अगर इस डिवाइस को एक हाथ से होल्ड करना हो तो आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इसमें कुछ टाइपिंग करनी हो तो आपको इतना ग्रिप ही नहीं लगेगा डिवाइस, क्योंकि बैक फ्लैट है और थोड़ा सा चौड़ा डिवाइस है, वाइड है, तो एक हाथ से ऑपरेट करने में आपको थोड़ी प्रॉब्लम इस डिवाइस के अंदर आ सकती है। इसके साथ डिवाइस के अंदर अगर मैं बात करूँ पोर्ट्स की, तो नीचे की साइड हमारे पास सबसे पहले सिम ट्रे आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको वाटर सीलिंग यहाँ पे देखने को मिल जाती है, दो सिम कार्ड आप इसमें डाल सकते हैं। 5G support आपको यहाँ पे मिल जाता है, वो भी 16 बैंड्स में, और उसके साथ है हमारा माइक, साथ ही हमें मिलता है टाइप सी पोर्ट, साथ ही है हमारे स्पीकर। आपको यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और यहाँ पे सुन सकते हैं इसका ऑडियो आउटपुट। आपको काफी लाउड क्लियर साउंड यहाँ पे सुनने को मिल रही है। लेकिन डिवाइस के अंदर आपको 3.5 mm हेडफोन जैक नहीं मिलता, किसी भी फ्लैगशिप में नहीं मिलता। इसके अलावा आपको पावर बटन मिलता है राइट साइड में, उसके ऊपर है वॉल्यूम रॉकर्स। टॉप साइड में है हमारे पास यहाँ पे सेकेंडरी माइक, लेफ्ट साइड हमारी बिल्कुल क्लीन है। बैक साइड में हमारे पास आते हैं तीन कैमरास, ट्रिपल कैमरा सेटअप है हमारा, उसके साथ है हमारा फ्लैश। नीचे की साइड है हमारे पास सैमसंग की बैजिंग और फ्रंट साइड में आपको यहाँ पे स्क्रीन गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता। आपको यहाँ पे जो डिस्प्ले है इसके बीजल्स काफी कम मिल जाते हैं, मतलब चिन साइड भी आप देख सकते हैं एकदम पतली सी है और हेड भी काफी कम है, मतलब बिल्कुल आपको पूरा ऑल डिस्प्ले मिल रहा है। यहाँ पे पंच होल डिजाइन में हमारा सेल्फी कैमरा आता है जिसके अंदर आपको 10 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है और उसके साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको मिलता है, जो कि, कि हमारा देखा जाए तो थोड़ा ऊपर की साइड है, मतलब आप एक हाथ से इस डिवाइस को अनलॉक कर सकते हैं और काफी फास्टली ये हमारे डिवाइस को अनलॉक कर पा रहा है, तो ये तो मुझे काफी सही लगा। ओवरऑल देखा जाए तो लुक वाइज डिवाइस जो है वो इतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा, क्योंकि बैक साइड में जो है हमारी वो बिल्कुल मैट में आ रही है, कोई इसमें ग्लिटर इफेक्ट या ग्रेडियंट कलर शेड आपको कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिल रहा। सिंपल ग्रीन कलर का यहाँ पे डिवाइस है और ओके है, मतलब अगर कोई बिजनेस क्लास लोग इसको यूज करना चाहते हैं तो ठीक है, लेकिन यूथ के लिए नहीं लग रहा है ये डिवाइस। सो गाइस ये था हमारा डिवाइस सैमसंग का S22 Plus, जिसको कि देखा जाए तो डिवाइस के अंदर आपको मतलब फ्लैगशिप डिवाइस है सैमसंग का, लेकिन इसमें जो हीटिंग इशू आ रहा है, जो थ्रॉटलिंग इशू आ रहा है, वो काफी रिस्की रिस्की मामला बन जाता है। मेरे हिसाब से पहले इसकी मैं पूरी टेस्टिंग कर लूँ, इसका रिव्यू आप देख लो, बाकी किसी का भी रिव्यू आप देख सकते हो, तभी आप इस फोन को खरीदना। मतलब कोई रिस्क वाली बात नहीं होनी चाहिए आपके लिए, आपका कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। डिवाइस में हीटिंग काफी है, मतलब अभी देखा जाए तो इतनी गर्मी नहीं हुई, मतलब मैं अपने स्टूडियो में शूट कर रही हूँ, अगर मैं इसको बाहर ले जाके शूट करूँ या थोड़े से गर्मियों में और चेक करूँ तो ये 50 क्रॉस तो आराम से कर जाएगा। तो 50 डिग्री अगर से ज़्यादा क्रॉस कर जाता है डिवाइस हमारा तो मतलब काफ़ी रिस्क की बात है। तो इसीलिए पहले इसका रिव्यू आ जाने दो, मैं इसको अच्छे से टेस्ट कर लेती हूँ, फिर आपको रिकमेंड करना है नहीं करना मैं तब बताऊंगी। अभी तो मैं इसको रिकमेंड नहीं कर रही हूँ, मेरे हिसाब से वेट करना बनता है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।